कि सेक्सी कपोर 18 प्लस में आपका स्वागा थे यह मेरा पहला पोड़कास्ट है और मैं आज अपनी एक रंगी जो मेरा सेक्स था जो मतलब नहीं होना चाहिए था और हो गया था तो उसके बारा में आप बात करने वाला हूँ तो बात यह है कि मैं अपने उपने घर से तयार वोकर निकला था और नाई की दुकान पर गया और नाई की दुकान पर जब मरें हुदी कराने के बार फिर में वहाँ balance दुकान मतलब नाई के दुकान के बाहर खड़ा था और बाहर खड़ा था तब ही मैं इसे देख रहा था उपर नीचे कहीं भी और तिसरे माले पर मेरी नजर चलेगी और एक और मतलब एक भाबी थी जो मुझे देख रही थी, बहुती अदा देख रही थी, मैंने सुचा कि यार यह मुझे इस तरह से क्यू देख रही है? मैं मैं इसiron के किसी और को देखते हो गे फिर मीने आजू बजू देखा तो कोई नी था मिरे कोई देख रही गी मैंने भी असको देखना चालू कर दिया मतलब हम देखे जा रहे हो भी मुझे देखे जा रही है देखे जा रही, देखे जा रही, फिर उसने थोड़ा सा स्माइल किया, फिर मैं समझा किया रही है, तो मुझे को स्माइल भी दे रही, मैंने भी स्माइल दिया, और मतलब मेरे थोड़ा दिर और वहां खड़ा रहा, खड़ा रहा, फिर वापिस में उसको देखते हुए इसा जैसे मेरे घर पर में जैसे झाता घा रहा था तो पुछे तुरंट वो तिसरी माले से उत्री और पीछे के रास्ते से जो मेरा घर था उसकी तीसरी माले पर चले गी और मेरा गर था दूसरे माले ग घृत्हे हो sodmir ma laat तो मेरा दूसरे माले में मेरा टॉइलेट था और वो जैसे उपर से आई तीसरे माले से उतरी और में डारेक्ट दूसरा माला चड़ा और तो दादर में मुला का दो गई अब मैंने उससे कभी बात नहीं की थी हाई हलो फ्रेंड टेंक यू कुछ भी नहीं था और क्या सूचो क्या बोलू क्या बात करो मुझे कुछ पता नहीं था क्योंकि पांच मिनिट पहले इसे नजर मिली ये और मैं उसको कुछ गरत बोल दूंगा या कूलत कुछ कर दूंग को हल्गा लगा तो मेने लोगा बोला कि ह enemco कुछ गड़ा हो रहा है पिर में तो सोचा हे के नहीं है मतलब इस फूर नहीं में पांव दिकिता और में टौलेट में उसको खीच कर लेगे गया है हुब अब टौलेट में खीच कर ले गया है भी आ लगए है तो मैनंने बहुत थो प्रवियाद करना ही है जो होगा वो देखा जाएगा फिर तो भी कुछ बोल नी रही है फिर मैंने क्या करना था फिर मैंने उसकी साढ़ी मी उन्ची की और मैंने अपने कपड़े निकाले और मैंने सेक्स किया, और मैं सेक्स कर रहा था, तबी भी वो कुछ बोल नहीं रही थी, कुछ भी नहीं बोल रही थी, मैंने सुचा कि डर के बारे दरती होगी, तो नहीं बोलती होगी, बाहर कोई उसका आवाद सुन लेगा, तो उसको बोलेगा, क्या कर रही है, क्या है, तो मैंने चलता जाने वहाई मुझे अपना काम करना है तो मेने तो अपना काम मशकी क्या रही थोड़ा सा याना कोई ने तु निकल के थोई निकल गए और चले गए और फिर है या मैं अपने घर पर चला गया और फिर एसे ही चलता रहा टोईलेट के अंदर आना जाना बहार फिर मेरे घर पे अगर कोई नहीं था तो मैं अपने घर पे भी बुला लेता तो इसे मतलब चार-पाथ दिन कंटीनू चला रहा है फिर एक दिन यह हुआ कि मैं वापिस नाई की दुकान पर गया और नाई की दुकान पर गया और मेरा दोस्त ने बोला कि देख सक्सी कपूर वो आ रही है मैंने बोला कौन बोलता है वो देख गूंगी मैंने बोलो क्या बोलते हो गूंगी है बोल नहीं सकती मैंने बोला अच्छा इसके लिए वो बोल नहीं रहती मैं सोचा के यार क्यों नहीं बोल रहे है क्यों नहीं बोल रहे है फिर उसने मुझे बताया कर तुझे इसका मैं लग वला कॉंसा कांड मैंने सुचा मैंने किसी को बताय भी नहीं और मेरा कांड पता चल गया तो बोलते हैं ने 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 इसका कांड यह सेक्सी बोलता है पुरी सुसाइटी के अंदर ऐसा कोई इंसान नहीं होगा कि इस गुंगी के साथ इसने सेक्स नहीं किया होगा और एक मज़ेदार बात बोलू कि यहां सुसाइटी का जो गटर साप करने वाला राजेंदर सिंग है राजेंदर उसने भी इसके साथ सेक्स किया है मतलब मैंने बोला कि तुने भी किया होगा हारे पूरा सुसाइटी में में भी आ गया और बात में मुझे बोलते कि तुने किया नहींना मैं तो आना मैं तो वालूम पढ़ा, तभी बोला मालूम बोला तभी मुझेSmith, मैं तब ही जाके मुझे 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 स्वाड़ा कि पूरी सुरसाइटी के अंदर इसा कोई अदम नहीं था, अगन, भगन, आय, भाय उप्ठीर, उसरा माल को अनतरी है, पूरा सुर दोस्त ने बोला कि उसको कुछ sex की problem है उसके लड़के नहीं हो रहे थे, उसको sex इतना पसंद था, इतना पसंद था क्यों कोई भी मतलब sex करने के लिए तयार थी, कोई भी x y z उससे कोई मतलब भी नहीं है, कौन उसके काम कर रहा है, फिर मैंने सुचा कि यार ये तो गलत हो गया, कितने जनलिन लुक की इसके साथ ये sex किया, और मैंने भी sex कर लिया, तो फिर मैंने, मुझे थोड़ा से मतलब इसा problem हो गया, कि यार कुछ गलत हो गया, फिर मैं डायरेक्ट ऑस्पिडल चला गया, मैंने अपना AIDS के रिपोर्ट निकाल वाए, और दो दिन के बाद मेरा रिपोर्ट आया, और भगवान की मेरवानी के मुझे कुछ भी नहीं था, मेरा रिपोर्ट अच्छा था, मगर वो हाथसा मेरे साथ होते होते दे गया, और यह हाथसा आपके साथ ना हो, बस ऐसी दुआ चाहता हो, और अगर कोई ऐसा, अगर कोई है, तो अपनी सेप्टी कॉंडूम पेनना जरूरी है, और जिस जिन ने आपके कॉंडूम नहीं पेनना तो बहुत से इसे हाथसे हो जाते हैं, जो नहीं होने चाहिए, तो सहीम ही रखिया आप और अपनी बोलते हैं क्या बोलते हैं इसको कि अपना सरीर का द्यान अपनों को रखना है, अगर हम एड़स हो जाएगा तो हम मतलब मौत की बहुत करीब आजाएंगे और सेक्स तो मतलब हम पूरी जिन्दी करने वाले हैं, मगर मेरा साधी नहीं हो था, इसके लिए मुझे बहुत जम्लम था कि मैं सेक्स करो, मेरी उमर में कुछ 20-25 साल थी, तो अगर ये अपिसोड अगर आपको अच्छा लगा है तो मेरी चैनल को लाइक, शेर और सब्स्क्राइब करिए, कि मेरी चैनल का नाम है सेक्सी कबूरेटिंग प्लस पोडकास्ट तो प्लीज टैंक यू.